लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले यूँ तो आपने अलग-अलग आसियत वाले कई पेड़ दीके होंगे, कोई सबसे पुराना है तो कोई अजीब और गरीब आकरती वाला आज हम आपको दुनिया के सबसे अनोखे पेड़ों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्हें देखकर आप भी हैरान रह जाएंगे एक बोतल पेड, यह पेड नामीबिया में बना है और यह धरती के सबसे घातक पेड़ों की गिंती में आता है इस पेड़ से निकलने वाला दुधिया रुपए बहुत ही जहरीला होता है पुराने समय में तो इस पेड़ को शिकारी अपना शिकार करने के काम में भी लेते थे शिकारी इसके जहरीले दुधिया रुपए को अपने तीर पर लगा कर शिकारी को निशाना बनाते थे दो वाबोना पेड रेड़ वूड सयुक्त राज्य अमेरिका के यूसमाई ट्राश्ट्री उद्यान के मेरिपोसा ग्रोव में स्थित ये पेड़ काफी विशाल काय है और 1881 में इसके तने को बीच में से काट कर इसमें से रास्ता बना दिया गया इसी कारण ये पेड परियटकों के लिए एक खास आकरशन का केंद्र बना रहता है एक हजार साल पुडाने यह पेड में डागासकर से मिलते जुलते हैं इन पेडों की उचाई करीब 20 मीटर होती है जबकि इन का तना करीब 25 मीटर से भी ज्यादा मोटा होता है सूखा पढ़ने की स्थिती में इनका तना अपने लिए पानी इकट्टा करने का काम करता है सावन के मौसम में जब इन पेडों पर फूल लगते हैं तो वो सिर्फ 24 घंटे तक ही रहते हैं और फिर तूट जाते हैं चार सिल कॉटन ट्री डक्षन पूर्व एशिया के टाप राम मंदिर की सबसे बड़ी आस्यत यह पेड़ ही है इस पेड़ की जड़ों ने इस मंदिर को चारों तरफ से जगड रखा है इस पेड़ की उचाई बहुत ज्यादा है और परिहटकों के लिए यह पेड़ा करशन का केंदर बना रहता है यह मंदिर यूनेस्को की विश्व विराचत है पांच हाई पेरियन यह दुनिया का सबसे उटा पेड़ है इस तरह के पेड़ 1200 से 1800 तक जिन्दा रहते है इस हाईपेरियन पेड़ की लंबाई है करीब 115.5 मीटर जबकि यह करीब 9 मीटर चौड़ा है यह पेड़ नियू यॉर्क की स्टाचू अफ लिबर्टी से भी उचा है मूल रूप से मद्य और दक्षन अमेरिका में पाया जाने वाला यह पेड़ काफी अनोखा है इस पेड़ के तने पर स्पाइक्स बने होते हैं और इसके पत्ते करीब 3 मीटर तक लंबे होते हैं इस पेड़ पर लगने वाला किन्विक फल काफी लोग पिया है साथ कोकिड फॉरेस्ट औफ ग्रिफिनों पस्चिम पूलन में ग्राइफिनों के पास उद्य ये करीब 4-100 पेड़ काफी रहस्यमाई हैं ये पेड़ बड़ी अजीब आकरती के हैं और इन पेड़ों की ऐसी आकरती कैसे बनी यह कोई नहीं समझ पाया किसी का कहना है कि इनसानों ने ही इन पेड़ों को ऐसा आकार दिया है ताकि इने फरनीचर, हल और नाव बनाने के काम में लिया जा सके